अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें डंगल प्ले आप मैं इस कॉंपेटिशन में इससा ले रहा हूँ लेकिन मुन्ना तू मान कैसे गया यह क्या कर रही हो तुम रादिका बुलाने इसे तुम आरे पास नहीं आएगा तुम्हें जाना पड़ेगा उसके पास वो दिर्विम जी हमना योगा कर रहे थे ताकि हमारा वजन कम हो जाए अगर हम पतले होते ना तो ये बेस चोड़ी कॉंपेटिशन में जरूर हिस्सा ले पाते रादिका तुम ना अच्छे से जानती हो कि ये वज़ा नहीं है कि मैं इस कॉंपेटिशन में हिस्सा नहीं ले रहा तो फिर तुम क्यों मुझे एमोशनली ब्लाक मेल कर रहे हो ऐसे मुझे मनाने की कोशिश मत करो तो ते विम जी जिब आप हमारा इरादा समझ ही कहें तो मान जाएए ना समझ गया हो रादिका तो जरूरी नहीं ना कि मान जाओं नहीं मानना मुझे अच्छो चीक है हमारे पास ना एक आइडिया है हम आपको एक चुनोती देंगे अगर आप उसमें जीत गए तो हम जित छोड़ देंगे और आपको इससा लेने के लिए नहीं कहेंगे लेकिन अगर आप हार गए तो आप अपनी जित छोड़ देंगे और इस कॉंपटेशन में हिस्सा लेंगे मन्जूर है ऐसा है रादिका कि मुझे तुम्हारी कोई चुनोती नहीं चाहिए तुम अपनी चुनोती अपने पास रखो ओ तो इसका मतलब आपको डर लग रहा है इसलिए ना आप कॉंपटेशन में हिस्सा ले रहें और ना ही हमारी चुनोती पूरा करना चाहते हैं डर और मैं मेरे डिक्शनरी में डर ये वर्ड है ही नहीं रादिका तुम भोल गई तुम किस से बात कर रहे हो डी बी किसी चीज़ से नहीं डरता दे विंबन सरस्थ क्या गर मैं बताओ तावल को ऐसे पकड़िये अब शर्थ बस इतनी सी है कि आपको इस तावल को यहां से बहार निकाना लेकिन ट्विस्ट यह है किना आप नल बन कर सकते और नाहीं यह तावल भीगना चाले अगर तावल को बिना भिगाए आपने वहां से निकाल लिया तो आप जीच चाहेंगे और फिर हम आपसे किसी भी बात की कोई जित नहीं करेंगे यह में एक्दम आसानी सिखा सकता हूँ देखो और सीखो तुम यह राय मुझसे यह मुझसे क्या रादिका यह किसी से भी नहीं होगा तुमने जानमुच कि यह टास्क दिया ना मुझको ताकि मैं ना कर पाँओ तुमको आता तो तुम जीच जाओ जूट मत बोला मुझसे तरफिम जी ऐसा कुछ भी नहीं है बल्कि यह तो बहुत जादा आसानी है अब इस थोड़ा सा दिमाग चलाएं मैं दिमाग चलाता ने मैं दिमाग दोडाता हूँ समझी तुम तुमको आता ने इतना चुरो तुम गर के दिखाओ लाइए लिजिए आईए अब आप देखिये और सीखिये वो क्या कहते है इंग्लिश में वाच एनलाइए अब नल सालू करतीजिए अलो यह तो चीटिंग की ना तुमने है अले कोंसी चीटिंग की अरे तो हाथ गीरा हो एंज़ा तुमारा दिखा सकते हम ने बोरा था ये टावल नी भीग नी चाहिए पहले ही बोला थोड़ा सा दिमाग कर गी जे पर आप में किया नी अब आप ये चुनौती पूरी नही रादिका कुछ कॉम्पिटिशन नहीं जिखे लूगे रादिका बेटा, ये तुमने बहुत अच्छा किया आरे, चलो, कम्पिटिशन में पहुंचना कहीं देर ना हो जाए रादिका, मुझे ये चपल बौत काट रही है आप लोग सब गाड़ी में बैठी हैं, मैं दू मिनिट में बदल के आती हूँ जाली गोलू, चल गाड़ी निगाल जल्दी चल्दी, हे भोलेनाथ, इस कॉम्पिटिशन में कोई भी जीते है बस हमारे परिवार की हसी खुशी ऐसे ही बनाए रखिएगा हाँ, चल्यू हाई दया, कितना सुंदर, कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर सब कुछ देखेगा आप लोग, आज की प्रत्य होगे ता में न, हम धमाली कर देंगे हाँ अरे, तुम सब लोग पीछे जाकर तयार हो जाओ, जहां बाकी लोग तयार हो रहें यहाँ मैं, माँ और कवीता सामने बैठके, इवेंट को इंजॉय करेंगे और तुमें चेयर करेंगे जी, जी, मिस्टर कुगरीजा, जी, ठीक है, आने से पहले कॉल कर देजिएगा, ओके-ओके जी, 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 अराम जाब क्या हुआ, अब ठीक तो है ना अरे, नहीं, साली साहबा, मुझे लगता है, मेरे पया में बहुत तगडी मोचागरी है सॉरी, काया बेभी, हम नहीं लगता हम इस प्रतोगिता में हिस्सा ले पाएंगे क्या, मर्, मेरा इतना मन था इसमें हिस्सा लेने का, तुम हर बार ऐसे ही करते हूँ देखा रादिका, हमेशा ऐसी होता है, हमेशा एन मोके पर मुझे दोका मिलता है काया, तुम एसे नाराज क्यों ओडियो, जीजा जी ने जानमुछ की थोड़ी ना क्या, भादसा था लग दी चोट ऐसे मोके पर तुम्हे उनका ध्यान देना चाहिए और तुम नाराज की दिखा रही हो चलो, जो हुआ सो हुआ ताया, अमर, तुम लोग ओडियंस में बैठो और हमारे साथ बैठके इंज्वाए करो और तुम लोग अच्छे से करना हाँ तौफी लेके आना जी माँ चलो, चलो, अराम से, अराम से, चलो सुजाता, ओल दे बेस मेहनोर भाईयो, वेलकम स्वागत है आप सभी का हमारी इस बेस जोड़ी प्रतियोगी तामे और आज आईए आपका परीचा कराता हूं हमारे आज के कंटेस्टन्स से जोकी है बंसर परिवार से ही तीन जोड़िया जिनमें से आज हम लोगों के साथ है जगमहन जी और सुजाता बंसर जी गौतम और उनकी पत्नी कली और साथ में है दीब्यम और उनकी पत्नी राधीका जी और इन लोगों के साथ हम लोगों के पास आज कुछ और भी कंटेस्टन्स हैं जिनमें से हैं Mr.&Mr. जिसुजा Mr.&Mr. ठाकूर Mr. & Mr. मिश्रा इस प्रतियों की तामें हमारे दो राउंड होगे और पहले राउंड के विजेता हमारे रेस्पेक्टेड जजिस्त रही करेंगे तो हमारा पहला राउंड होगा जोड़ी कमपैटिबिलीटी राउंड का बात मानी जाती है कि आज के जमाने में पती और पत्नी को एक समान मना जाता है अब हमारे पहले राउंड में चैलेंज ये है पहले 15 मिनिट के अंदर आपको खाना बना कर टीफिन में पैक करना है और कपड़े धोने हैं अब एक और ट्विस्ट राउंड में ये है कि हमने किचन का सैटप स्टेज के एक और लगा रखा है और कपड़े धोने का सैटप स्टेज के दूसरी और लगा रखा है जैसा कि आप सब लोग जानते ही हैं हमारी आम जिन्दगी में महिलाएं किचन से लेकर बातरूम तर दोड़ भाग करते हुए सारे काम संभालती रहती है लेकिन अब देखना ये है कि एक कपल तालमेल के साथ ये चुनोती पूरी कर पाएगे या नहीं अब इस राउंड में हम लोगों के पास इस चुनोती के लिए दो कपल्स हैं बंसल परिवार से हैं गौतम जी और उनकी पत्नी कली और उनके साथ कॉम्पिट करेंगे मिस्टर और मिसिस डिसूजा अब बाकी सारे कपल्स से मेरी एक गुसारी शेक आगरह है कि आप लोग स्टेज के पीछे जाकर इंतिजार कीजीए लेकिन इस राउंड में एक ट्वीस्ट और भी है जिहां वो ये कि इस राउंड में हमने पती को अपनी पत्नी से थोड़ी दूरी पर रखा है वो इसलिए कि जब आपको अपने जोड़ीदार की पास जाना है तो थोड़ा दोड़ कर जाना पड़ेगा मशक्कत करनी पड़ेगी और शुरुआत करते हैं अब पहले राउंड की कोलू के पपा देख लीजिएगा ये राउंड रादी कब हो फट से जीच जाएगी क्योंकि वो घर भी बहुत अच्छे से समाह लेती है और खाना भी बना लेती है मुझे तो लगता है ये राउंड सिर्फ और सिर्फ रादी कब हो के लिए ही बना लगा तो आप लोग अपने पूजिशन्स ले लीजिए गोलो अच्छे से करना कमान तेली भावी घर तो नौकरानी है यहाँ पर भी नौकरानी बना दिया और आपका समय शुरू होता है अब सारे कंटेस्टन्स एक्दम देजी से अपने कार्य को पूरा करते हुए टमाटर काट दीजिए ये गौतम जी एक्दम पूर्ती से अपनी पत्मी का साथ देते हुए अब देखिए मन अतिसुन्दर दंगल प्लेपर टीवी से पहले अपने का सारे करते हुए झाल वश्या झाल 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 झाल